हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप सब, उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक ऐसा स्ट्रेटजी सिखाने जा रहा हूं जो मार्केट के अंदर बहुत ही कामकाज करती है। ठीक है दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर इंफॉर्मेटिव लगे तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें। देखिए दोस्तों, एक लाइक करने में ना तो आप लोगों के जेब में से कुछ जाएगा, ना ही तो मेरे जेब में कुछ आएगा। ठीक है, आप लोग अगर ये सोचते होंगे जो एक लाइक करने से मेरे जेब में कुछ आ जाता है, तो ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ हमें यह मोटिवेशन मिलता है जो हम काम कर रहे हैं वो अच्छा कर रहे हैं और लोगों तक सही ज्ञान पहुंचा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों बिना देरी करते हुए हम जान लेते हैं आज का हमारा जो स्ट्रेटजी है वो कैसा कामकाज करती है मार्केट के अंदर। तो देखिए दोस्तों, आप लोग ये तो जानते हैं अगर मार्केट bank nifty हो या nifty अगर ऊपर जाती है तो हम वहाँ पे क्या करेंगे, सी बाई करेंगे। ठीक है दोस्तों, या फिर bank nifty या nifty नीचे आती है तो हम वहाँ पे क्या करेंगे, पी बाई करेंगे। ठीक है दोस्तों, ये तो क्लियर हो गया। ठीक है, कुछ पॉइंट रखूँगा आप लोगों के सामने जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, इस वीडियो को स्किप ना करें तो अच्छा है। देखिए दोस्तों, हमारा मकसद है आप लोगों को सही राह दिखाना और मार्केट के अंदर एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनाना। ठीक है, बाकी आप लोगों का क्या राय है ये कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना, ताकि हमें पता लगे जो आखिर आप लोगों का राय क्या है। ठीक है दोस्तों, और ये तो क्लियर हो गया, अगर मार्केट ऊपर जाती है तो हम यहाँ पर सी बाई करेंगे, या फिर मार्केट नीचे आती है तो हम यहाँ पर पी बाई करेंगे। खासकर उन लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण आज का वीडियो होने वाला है जो लोग बिगिनर हैं। ऐसा क्यों कहा मैंने, क्योंकि आप लोग सिर्फ ये जानते हो जो इंडेक्स के अंदर सिर्फ कॉल और पुट बाय किया जाता है, इसके अलावा कुछ नहीं किया जाता है। आप लोग सिर्फ इतना ही जानते हो, लेकिन आप लोग ये नहीं जानते हो इंडेक्स के अंदर यानी कि ऑप्शंस के अंदर क्या-क्या रूल्स फॉलो करना पड़ता है और रिस्क मैनेजमेंट क्या चीज़ होता है, ये आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं पता है। ठीक है, तो आशा करता हूँ आप लोग सारी चीज़ें जो है अच्छे से समझिए और उसके बाद मार्केट के अंदर कामकाज करिए। ठीक है दोस्तों, पहले हम थोड़ा सा चार्ट को क्लियर कर लेते हैं ताकि आप लोगों को मैं अच्छे से समझा पाऊँ।
देखिए दोस्तों, इस स्ट्रेटजी के अंदर आप लोगों को पांच रूल को फॉलो करना है। पहला रूल क्या है, देखिए, मान के चलिए अभी जो हमारा nifty है, एग्जाम्पल दे रहा हूँ आप लोगों को, अठारह हज़ार पे चल रही है, जो स्ट्राइक प्राइस है अठारह हज़ार का है। ठीक है दोस्तों, और इसका जो प्रीमियम है वो चल रही है सौ रुपये पर। मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ और अच्छे से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, जो इसका प्रीमियम है सी साइड की तरफ वो है सौ रुपये। ठीक है दोस्तों, और जो पी साइड की तरफ है वो भी सौ रुपये है। ठीक है दोस्तों, ये क्लियर हो गया। ये क्या होगा हमारा एट द मनी यानी कि एटीएम। ठीक है दोस्तों, और अगर हम ये दोनों को बाई कर लेते हैं तो क्या हो जाता है ये, चलिए जानते हैं विस्तार रूप से। अगर हम पी और सी दोनों बाई कर लेते हैं सौ सौ रुपये पर तो क्या हो जाता है ये, और इसी से हमारा ये स्ट्रेटजी बनेगा। ठीक है दोस्तों, आप लोगों को बिल्कुल सरल भाषा में सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो पहले हम इस चार्ट को क्लियर कर देते हैं ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए। तो देखिए दोस्तों, अब हमने चार्ट को क्लियर कर दिया है। अब जो हमारा इस स्ट्रेटजी का पांच पॉइंट जो महत्वपूर्ण है जिससे हमारा ये स्ट्रेटजी बनता है, चलिए अब हम उसे फटाफट से नोट कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, अब हमने नोट कर लिया है। ध्यानपूर्वक से सुनिएगा और पेन कागज़ लेकर के आप लोग बैठ जाइए, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है ये वीडियो। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। स्ट्रैटेजी जो है हमारा दोस्तों, इस स्ट्रैटेजी का नाम है Straddle Strategy. ठीक है दोस्तों, यह तो क्लियर हो गया। अब इसके अंदर जो कंडीशन है, जो पॉइंट है, वो पांच पॉइंट को आप लोगों को फॉलो करना है। पहला point, same quantity same strike price का होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, जैसा कि मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल दिया था, मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था सौ रुपये का सेम सेम होना चाहिए कॉल और पुट। ठीक है दोस्तों, ये बात आप लोग याद रखिए। देखिए दो चार रुपये का अगर फ़र्क हो जाता है तो उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। जैसे अगर कॉल साइड की तरफ हंड्रेड रुपीज़ का है प्रीमियम और पुट साइड की तरफ ninety eight, ninety five, ninety three तो चलेगा। अगर इससे कम ऊपर नीचे है तो बिल्कुल भी नहीं चलेगा। ठीक है दोस्तों, ये पहला पॉइंट हमारा यहाँ पे क्लियर हो जाता है। ठीक, दूसरा पॉइंट, यहाँ पे आप लोगों को सेम एक्सपायरी का ही स्ट्राइक प्राइस का सी और पी लेना है। ठीक है दोस्तों, जैसे सपोज कर लीजिए, एग्जाम्पल के तौर पे मैं आप लोगों को समझाता हूँ। जैसे कि 9 फरवरी का एक्सपायरी है तो आप लोगों को उसी एक्सपायरी का आप लोगों को कॉल और पुट दोनों सेम लेना है। ठीक है दोस्तों, और एक बात का याद जरूर रखें, अगर आप एक लॉट कॉल लेते हो तो एक लॉट आप लोगों को पुट भी लेना है। ठीक है दोस्तों, एक ही लॉट लेना है। अगर दो लॉट लेते हो तो दो लॉट कॉल, दो लॉट पुट, दोनों ही लेना है। ठीक है दोस्तों, दूसरा पॉइंट भी हमारा यहाँ पर क्लियर हो गया। ठीक है दोस्तों, अब चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट जो हमारा है यहाँ पर पॉइंट वो है एक्सपायरी को, जैसे कि थर्सडे को एक्सपायरी होता है उस दिन ये आप लोगों को स्ट्रेटजी को फॉलो नहीं करना है। ठीक है दोस्तों, उस दिन आप लोग इस स्ट्रेटजी को अवॉइड करें। ठीक है दोस्तों, ये हमारा तीसरा पॉइंट भी यहाँ पर क्लियर हो गया। ठीक है दोस्तों, चौथा और जो कि सबसे महत्वपूर्ण है पॉइंट, वो है मार्केट के अंदर वोलेटाइलिटी होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, जब तक मार्केट में वोलेटाइलिटी नहीं होगी तब तक आप लोगों को इस स्ट्रेटजी को बिल्कुल भी फॉलो नहीं करना है। ठीक है दोस्तों, मार्केट पूरा वोलेटाइल होनी चाहिए और उसके बाद ही ये स्ट्रेटजी आप लोगों को अच्छा पैसा बना के देगा मार्केट के अंदर। रेंज बाउंड मार्केट होगी तो उस मार्केट के अंदर ये स्ट्रेटजी बिल्कुल भी कामकाज नहीं करेगी। ठीक है दोस्तों, अब ये चौथा पॉइंट भी हमारा यहाँ पर क्लियर हो चुका है। ठीक है दोस्तों, अब जो हमारा आखिरी पॉइंट है, जो कि पांचवा पॉइंट है, आप लोगों को स्टॉप लॉस इसके अंदर नहीं लगाना है। ठीक है दोस्तों, अगर आप लोग स्टॉप लॉस लगा देते हैं तो ये स्ट्रेटजी बिल्कुल भी काम नहीं करेगी, क्योंकि जब मार्केट वोलेटाइल होगी उसके अंदर क्या होगा, आप लोगों का यहाँ पर स्टॉप लॉस हंट हो जाएगा और आप लोगों का हो सकता है दोनों साइड ही स्टॉप लॉस हंट हो जाए और आप लोग लॉस के अंदर आ सकते हैं। तो इस स्ट्रेटजी के अंदर आप लोगों को बिल्कुल भी स्टॉप लॉस नहीं लगाना है। ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूँ सारी चीज़ें आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो दोस्तों, अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ज़रूर क्लिक कर लें। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया हुआ है तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और प्लस चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।